हेलो एवरीवन, सभी को नमस्कार। मैं अवधेश दीक्षित आप सभी का इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। तो आज के सेशन में कंसेप्ट ऑफ द डे कह लो आप या क्वेश्चन ऑफ द डे कह लो, बात एक ही है। एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो मेंस में दो बार पूछा जा चुका है, तो आगे भी रिपीट होने के चांसेस हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात हम इस सेशन से ये सीखेंगे कि केवल लास्ट तीन साल के ही पेपर कर लेना इज नॉट सफिशिएंट। अगर हम समझें कि नहीं यार आखिरी तीन साल के कर लिए बस बहुत है, अब जितना पीछे जा सकते हैं उतना अच्छी बात है, क्योंकि एसएससी में क्या कर रहा है एग्जामिनर, वो देख रहा है कि अच्छा कुछ साल पहले ये सवाल आया था तो थोड़ा सा शांत रखने के बाद वो कुछ सालों के बाद इस सवाल को फिर से उठा रहा है। कंसेप्ट वही है यार, जब अब वो कभी भी आ गए तो आ गए, that are important for us. चलिए तो हम इस सेशन में रेशियो एंड प्रोपोर्शन का ये इंपॉर्टेंट कंसेप्ट देखेंगे। आसान सा कंसेप्ट है, एक बार आप सवाल को ट्राई करिए, वीडियो को पॉज करिए और आंसर बताइए कितना आ रहा है। ठीक है, ट्राई कर लिया होगा आई होप, नहीं किया तो अवश्य करिए। क्या कह रहा है क्वेश्चन, कह रहा है if a sum of 1170 were distributed among A B and C in the ratio 2 3 4 by mistake in place of 1 by 2 1 by 3 1 by 4, who was benefited most and by how much. बहुत आसान सवाल है, छोटे से कंसेप्ट को समझना। इस टाइप के सवाल में आपको ये देखना होता है कि करेक्ट रेशियो क्या था। क्या देखना होता है, मैं आराम से समझाऊंगा, समय लेके समझाऊंगा। जिन पर समय नहीं है बाद में देख लेना, जिनको जल्दी थी वो चले गए, देखा है ना ट्रक के पीछे लिखा हुआ, तो जल्दी मत करो। तो सवाल में ये देखो कि करेक्ट रेशियो क्या था, किस में डिस्ट्रीब्यूट करना था, क्या वो ये है in the ratio 2 3 4 by mistake. तो ये 2 3 4 जो है ये गलती से इस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट हुआ है इन प्लेस ऑफ ये करना किस रेशियो में था, करना था one by two ratio one by three ratio one by four, इस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करना था, इसमें हो गया। तो एक ही रूल पकड़ लेते हैं, बनाने को तो मल्टीपल रूल बना सकते हैं, बट एक रूल ये बना लेते हैं कि जो भी मुझे रेशियो दिया है उसमें सबसे पहले क्या करो, उसे क्लीन कर लो। अगर मान लो अभी ये दिया होता तब भी मैं बात करूं, अभी इसको क्लीन करो मतलब नीचे से 2 3 4 को हटा दो, यानी सबको 12 से मल्टीप्लाई कर दो, है ना। तो यहां पर कितना आ जाएगा, 6 3 4 जा 12, 4 3 जा 12, क्लियर है। तो ये रेशियो और ये रेशियो बराबर है, ठीक है। इसका रेसिप्रोकल ये हो जाएगा, इसका रेसिप्रोकल ये हो जाएगा, one by six, one by four, one by three का उल्टा यही तो है। अब सीधे ये पकड़ो, सीधे ये पकड़ो, वो क्या पूछना चाह रहा है कि किसको सबसे ज्यादा बेनिफिट हुआ, तो हमेशा हमेशा ये होगा कि जिसको सबसे पहले सबसे कम मिल रहा होगा सबसे ज्यादा उसी का फायदा होगा। एक तरीके से मानो उसके उसको तो ऑलरेडी सबसे कम मिल रहा था तो फायदा उसका ही होगा। रीजन क्या है, रीजन ये है कि भाई जो नंबर जितना बड़ा होता है, अगर मैं वन अपॉन दैट नंबर कर दूं तो वो सबसे छोटा जाता है। जैसे 6 4 3, इसमें 6 सबसे बड़ा है, लेकिन one upon six, one upon four, one upon three में वन अपॉन थ्री सबसे बड़ा हो जाएगा, ये सबसे छोटा जाएगा। क्लियर है, यही कंसेप्ट है। तो सीधे पकड़ो कि सबसे कम किसको मिल रहा है, उसी को सबसे ज्यादा फायदा होगा। ये सवाल मेंस चौदह का पूछा हुआ है, इसमें आगे कुछ सॉल्व नहीं करना था, सीधे डी आंसर था, क्योंकि एक ही ऑप्शन में सी है, बाकी में बी ए बी है। हाँ, मजा तब आ जाता जब यहाँ पर सी होता। तो हमें ये सोचना है अगली बार एग्जामिनर इस तरीके का ऑप्शन देगा तब सवाल को कैसे करेंगे। थोड़ा सा एक और सवाल आपके लिए, अगर, अगर ये two three four correct ratio होता, मतलब अगर दो सवाल को पूरा सुनना फिर बोलना, ठीक है, टू थ्री फोर रेशियो में डिवाइड करना था, गलती से इसके उल्टे में डिवाइड कर दिया, तो बताओ सबसे ज्यादा नुकसान किसको हुआ? सबसे ज्यादा नुकसान किसको हुआ? तो फायदा होता है जिसको कम मिलता है उसको फायदा होता है जब उल्टा कर देते हैं, और ज्यादा जिसको मिल रहा होता है, अब तो उल्टा हो गया ना, तो उसको सबसे ज्यादा नुकसान होता है। क्लियर है ये पॉइंट? आ जाइए। अब इस सवाल को कई दो तरीके से कर सकते हैं बेसिकली। अब इस रेशियो को तो मैं हटा दूं क्योंकि यूज तो अब हम इसे करेंगे, ठीक है। अब इस सवाल को दो तरीके से कर सकते हैं, दोनों एक ही तरीके। कान को ऐसे पकड़ लो चाहे घुमा के पकड़ लो, पकड़ लिया ना, एक ही बात है बिल्कुल। अगर आप आराम से उठाओगे तो देखो कितने रुपए बटने थे, one one seven zero, one one seven zero. ज्यादा कहां पर मिल रहे हैं, कहां पर ज्यादा मिल रहे हैं, यहीं पर ज्यादा मिल रहे हैं ना, और सी को मिल रहे हैं, तो ये वाला पार्ट ज्यादा वाला है। तो चार तीन सात और दो नौ, तो ये नौ रेशियो की वैल्यू है, चार रेशियो की वैल्यू मैंने पता कर ली, ठीक है। इतने पैसे सी को बाद में मिले, पहले कितने मिल रहे थे, तो वन वन सेवन जीरो, ये कितने रेशियो की वैल्यू थी, थर्टीन रेशियो की वैल्यू थी, और थ्री रेशियो की वैल्यू निकाल ली। क्या मैंने हमेशा ये नहीं कहा है कि कॉमन लो, कैलकुलेशन मत करो, कॉमन लो, तो यहां पर वन वन सेवन जीरो तो आपका कॉमन ही आ गया, बाहर निकाल लो, और ब्रैकेट में कितना आ गया, four by nine minus three by thirteen, thirteen into में नाइन, नीचे कितना आ गया एक सौ सत्रह, थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू माइनस नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, तो माइनस करने पर ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा पच्चीस, ठीक है। एक सौ सत्रह से एक सौ सत्रह गया और बच गया दस, तो पच्चीस इंटू में दस, तो ढाई सौ हमारा सही उत्तर हो जाएगा। इसी सवाल को आप सेम चीज देखना, यही चीज को आप ऐसे भी समझ सकते हो कि यार यहां पर सम कितना आ रहा है, चार तीन सात दो नौ, यहां पर सम कितना आ रहा है, तेरह आ रहा है, तो यार ये भी एबीसी का सम है, ये भी एबीसी का सम है, तो बराबर होना चाहिए। अब बराबर नहीं है तो बराबर करिए कैसे, इसको थर्टीन से मल्टीप्लाई करिए, इसको नाइन से, यानी एलसीएम ही ले लीजिए, यानी कि सी को यहां पर चार नहीं, अब ये तेरह से मल्टीप्लाई होगा। हमें सबको नहीं देखना है बेवकूफों की तरह कि भाई ए को ज्यादा मिल रहा है किसको, सबकी वैल्यू निकाल के ना, हमने तो पकड़ लिया कि सी को ज्यादा मिल रहा है, तो तेरह चौके बावन, यहां पर सी को कितने मिल रहे हैं, fifty two out of one one seven. यहां पर सी को कितना मिल रहा है, इंटू में नाइन कर दोगे तो ये आ जाएगा twenty seven out of one one seven. तो कितना अधिक मिलने लग रहा है, पच्चीस, कितने में से, एक सौ सत्रह में से, तो इतने में से कितना मिलेगा, खत्म। एक ही बात है ना, वही एलसीएम ले लिया, क्लियर। चलिए तो अब ये सवाल डी करेक्ट आंसर था। अब मेरे हिसाब से आप इसका आंसर कर देंगे।
टाइम लीजिए, ट्राई करिए। अब ये सवाल चौदह में पूछा गया था, मेंस चौदह में, अभी मेंस उन्नीस में, पाँच साल के बाद। तो आप सोच रहे हो कि तीन साल में ही काम चल जाए है। जितना पीछे जा सकते हैं, what I am trying to say, concept पर फोकस करिए। ऐसा थोड़ी हम 2010 तक जा रहे हैं फिर 2000 तक जा रहे हैं ना, मैं कह रहा हूँ कंसेप्ट अच्छे से समझोगे तो किसी भी साल का सवाल हो जाएगा। दो साल के सवाल करने से काम चल जाएगा। अगर आप सवाल को रटोगे तो फिर आप 20 साल के करते रहो, वही सवाल तो आएगा नहीं, लैंग्वेज नहीं आई, नहीं आएगी न्यू, और कंसेप्ट को समझना पड़ेगा। आ जाइए इस क्वेश्चन को देखिए क्या कह रहा है। अब इसे हम बेसिक से तो नहीं करने वाले, सीधे करेंगे। A person divided a certain sum between his sons in the ratio तीन चार पांच। तो एक पिताजी ने अपने तीन बेटों के बीच में पैसा डिवाइड किया तीन चार पांच के रेशियो में, करेक्ट था। Had he divided the sum in the ratio इतना, अगर वो इस पैसे को one by three, one by four, one by five के रेशियो में डिवाइड करता, the son who got the least share earlier would have got इतने मोर। अब इसने यहां पर बता दिया कि जिसको पहले सबसे कम मिला था उसको इतना ज्यादा मिलता। इसी लाइन की जगह वो क्या कह सकता था, वो ये भी कह सकता था कि जिसको सबसे ज्यादा इस प्रोसेस से फायदा हुआ, the son who benefited the most, तो वो, वो भी हमें पता है इसी को सबसे ज्यादा फायदा हुआ है। उसको कितने का फायदा हुआ, वन वन एट एट का। तो बताओ कितने पैसे डिवाइड हुए, क्या करेंगे, पैसे बराबर करेंगे। तो पांच चार नौ तीन बारह, यहां पर सम आ रहा है बारह, और यहां पर सम कितना आ रहा है, यहां पर अभी हम पहले नीचे से गंदगी साफ करेंगे तो यहां आ जाएगा फाइव फोर जा ट्वेंटी, यहां आ जाएगा आपका पांच तिया पंद्रह और यहां आ जाएगा चार तिया बारह। ठीक है, पता है आपको, ये तो बेसिक सी बात है। तो नीचे सम कितना है, बीस तीस चालीस सैंतालीस, फोर्टी सेवन सम है। यहां पर सबसे ज्यादा फायदा किसको हुआ या फिर किसको पहले, जिसको पहले कम मिल रहा था उसको कितना ज्यादा मिल गया, यही देखना है। तो हमारा सारा फोकस ए पर आ गया, इसको ए कह देते हैं। तो 47 इंटू में कर देंगे हम 3, तो कितना आ जाएगा, सात तिया इक्कीस और चार तिया बारह, एक सौ इकतालीस। ठीक है, तो इसको पहले मिल रहे थे 141, अब कितने मिलेंगे, 12 से मल्टीप्लाई कर दो तो 240। तो अब कितने अधिक मिल रहे हैं, अगर आप रेशियो में ही बात करो तो आपको सर 99 रेशियो, सही है ना, 99 रेशियो अधिक मिल रहे हैं। सवाल में कह रहा है इस 99 रेशियो की वैल्यू कितनी है, 1188। तो 1188 is value of 99, और हमें वैल्यू बतानी किसकी है, हमें वैल्यू बतानी है 12 इंटू में 47 की। किसकी बतानी है, 12 इंटू में 47। ठीक है, अब ये 99 है, इससे तो कुछ कट ही नहीं रहा होगा, इसी में पूरा जा ही रहा होगा, और ये 12 कम है तो 99 इंटू में 12 इज 1188। ठीक है, कैलकुलेशन करनी है, यूनिट डिजिट से निपटाने की कोशिश कर सकते हैं, बट दो में आठ है देखो और दो में जीरो है, तो दो में अटकेंगे, सेवन टू जा फोर्टीन, फोर टू जा एट। ठीक है, क्या बच के निकल सकते हैं, बिल्कुल बच के निकल सकते हैं। देखो अगर आगे आप देखो, मैंने आपको एक ही रूल बताया, जब कैलकुलेशन आ जाए यूनिट डिजिट देखो, अदरवाइज उसके यूनिट डिजिट सेम आ रही है तो अदरवाइज आपको किस पर जाना है, आपको जाना फैक्टर पर। तो यहाँ पर आपको तीन दिख रहा है, देखो चार तो दिख रहा है, लेकिन चार से तो ये भी डिवाइड हो रहा है, ये भी हो रहा है, तो तीन इसमें भी है, तीन इसमें भी है, तो थ्री थ्री जा नाइन, तो ये सीधे दिख रहा है आठ और सात पंद्रह, ये तो नाइन से डिवाइड होगा नहीं, तो पक्का कैलकुलेशन करने पर यही आएगा। आप देख भी सकते हो कि नाइन से डिवाइड होना चाहिए, छह और छह बारह और आठ बीस और सात सत्ताईस, खत्म। ठीक है, तो इसी के साथ हमारा ये छोटा सा कंसेप्ट, ये इंपॉर्टेंट सा कंसेप्ट खत्म होता है। कैसा लगता है वो आप कमेंट सेक्शन में बताइए, कौन से टाइप का सवाल आपको दिक्कत दे रहा है उसको नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ, उसका इलाज करते हैं। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, टिल then हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, मेहनत करते रहिए।